Hi everyone, welcome to Current Crunch. I hope you all are doing well. तो हम स्टार्ट करें आज से एक नई प्लेलिस्ट जिसमें कवर होंगे आपके CURRENT AFFAIRS। ये CURRENT AFFAIRS आपके jkas का एग्जाम जो भी प्रीलिम्स होने वाला है एंड jkssb के एग्जाम्स जैसे आपके नायब तहसीलदार हो गया, कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर, जो भी एग्जाम jkssb कंडक्ट करती है सबके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। ठीक है, तो CURRENT AFFAIRS जो है ये आपके एग्जाम का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है जहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। तो हम ये कैसे कवर करेंगे, वीक में आपकी दो तीन क्लासेस होंगी यूट्यूब पे एंड हम, अ, हर वीक एक कंपोनेंट कवर करने की कोशिश करेंगे। जैसे हम स्टार्टिंग विद पॉलिटी, तो मैं कोशिश करूँगी इस, अ, वीक में आपका पॉलिटी कवर हो। तो अगर ये प्रोसेस हमारा रहेगा one, one and half month में हमारा जो CURRENT AFFAIRS है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब CURRENT AFFAIRS के साथ लोग क्या मिस्टेक करते हैं कि लास्ट पे छोड़ देते हैं कि CURRENT AFFAIRS बाद में देखेंगे। एंड होता क्या है, एग्जाम से पहले उनके पास एक बल्क ऑफ इंफॉर्मेशन होती है जिसको उनको याद करना होता है, मेमोराइज करना होता है, रिटेन करना होता है। एंड ये उस टाइम पे काफ़ी मुश्किल हो जाता है उनके लिए, या तो फिर कुछ स्टूडेंट्स छोड़ देते हैं CURRENT AFFAIRS, कुछ बस पढ़ के जाते हैं पर उनका उतना रिटेंशन ऑब्वियसली नहीं होगा क्योंकि रिविजन नहीं हुए हैं, एग्जाम में वहाँ से क्वेश्चंस गलत करके आते हैं। और CURRENT AFFAIRS एक ऐसा पोर्शन है जो काफ़ी स्कोरिंग है, क्योंकि CURRENT AFFAIRS से आपको कुछ कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस नहीं आ सकते हैं ना। आप CURRENT AFFAIRS अगर आपने सही से पढ़ा आप उसमें कंफ्यूज नहीं हो सकते हो। ठीक है, तो CURRENT AFFAIRS में आप क्या करोगे, खासकर जो अभी jkas prelims होने वाला है, आपको क्या करना होगा, पिछला अगर आपके पास इतना टाइम नहीं है वन ईयर CURRENT AFFAIRS पढ़ने का, लेकिन जो लेटेस्ट है सिक्स सेवन मंथ्स या फाइव सिक्स मंथ्स आपके लास्ट वाले, ठीक है, एग्जाम से पहले वाले, तो वो मंथ आप जरूर करके जाओगे क्योंकि मेजोरिटी आपके जो jkpsc क्वेश्चंस पूछती है यहीं से पूछती है। ठीक है, एंड करते क्या है स्टूडेंट्स, विजन आईएएस की मंथली मैगजीन ले ली एंड उनको आइडिया नहीं है कि पीएससी, jkpsc किस टाइप के क्वेश्चन पूछती है, वो, वो मंथली मैगजीन रटने लग जाते हैं, they end up wasting majority of their time. क्योंकि जो यूपीएससी का CURRENT AFFAIRS है एंड jkpsc का CURRENT AFFAIRS है उसमें काफ़ी डिफरेंस है। यूपीएससी CURRENT AFFAIRS जो पूछती है ना, वो आपको CURRENT AFFAIRS में से काफ़ी चीज़ें ऐसी पूछती है जहाँ से आपको स्टैटिक कंपोनेंट पढ़ना होता है। फॉर एग्जाम्पल आपका कोई आर्टिकल, आर्टिकल ट्वेंटी न्यूज़ में है, तो jkpsc आपको आर्टिकल ट्वेंटी ही पूछ सकती है कि न्यूज़ में क्या था, लेकिन यूपीएससी में आपको आर्टिकल ट्वेंटी दैट मीन्स पूरा फंडामेंटल राइट्स पढ़ना होगा, फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज में से कुछ भी आ सकता है। फाइन, तो यूपीएससी का जो CURRENT AFFAIRS का पढ़ने का तरीका होता है वो हमारे jkpsc से काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का, काफ़ी अलग भी होता है। तो jkpsc के लिए आप क्या कर सकते हो, जो मैगजीन्स आती हैं जैसे विजन आईएएस हो गया, ठीक है, फोरम आईएएस है, पीआईबी गवर्नमेंट वेबसाइट है, पीआरएस है, ये सारे आप कंसल्ट कर सकते हो अपने शॉर्ट नोट्स बनाने के लिए CURRENT AFFAIRS से। तो ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, इसीलिए मैंने ये प्लेलिस्ट लाई है। जो मेरे सोर्सेज हैं वो मैं यही सोर्सेज रेफर करके आपको हर कंपोनेंट जो है एक वीक में कवर करवाऊँगी। एंड जो मेरा पीडीएफ है यहाँ से जो मैंने बनाया हुआ है वो आप डाउनलोड कर सकते हो मेरी ऐप से। CURRENT Crunch सर्च करो प्ले स्टोर पे तो आपको ऐप मिल जाएगी, या अगर आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे आपको डिफरेंट लिंक्स मिलेंगी अलग-अलग कोर्सेज की जो मैं अभी करवा रही हूँ, आप वो कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। मेरी केस की अभी टेस्ट सीरीज भी करंटली चल रही है, ठीक है, तो वो टेस्ट सीरीज भी आप चाहो तो वहाँ से परचेज कर सकते हो। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी लिंक्स मिल जाएँगी, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का कंपोनेंट पॉलिटी से। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो मैंने क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में लिखा है क्योंकि क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में स्टूडेंट्स बोर नहीं होते, इन्फॉर्मेशन याद करना काफ़ी ईजी रहता है, ठीक है। Which of the following statements जो है regarding the International Centre for Audit of Local Governance recently inaugurated in Rajkot, Gujarat, ठीक है। तो हमें बोलना है जो आईकैल है इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहले क्वेश्चन से आपको एक इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है। एंड इसको रिसेंटली किसने इनॉग्रेट किया था? It was inaugurated by CAG, Comptroller and Auditor General of India, ठीक है। वो कौन है, उनका नाम क्या है, अगर आपको ये चीज़ नहीं पता होगी तो गिरीश चंद्र मुर्मू, ठीक है, ये आप लिख लोगे अपने नोट्स में। तो इन्होंने रिसेंटली अभी इसको इनॉग्रेट किया है। जैसे कैग कौन है इंडिया के करंटली, आपको पीएससी ऐसे क्वेश्चन पूछ सकती है jkpsc, पर यूपीएससी में यूजुअली ऐसा क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है। और अभी रिसेंटली इनको गिरीश चंद्र मुर्मू को री इलेक्ट किया गया है as the external auditor of W H O, चार साल के टर्म के लिए 2024 टू 27, ठीक है। तो ये भी आप अपने नोट्स में कहीं पे ऐड कर सकते हो। बाकी ये जो पीडीएफ है ये मैं आप आ, मेरी ऐप डाउनलोड करके वहाँ से आप आ, ये जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब क्वेश्चन पे वापस आते हैं, हमें आईकैल के बारे में बोलना है क्या चीज़ करेक्ट है। तो आईकैल बेसिकली एक इनिशिएटिव है एसएआई का, that is the Supreme Audit Institution. तो ये इंडिपेंडेंट बॉडी है जो बॉडीज को अलग-अलग गवर्नमेंट की जो अथॉरिटीज, पार्लियामेंट की अथॉरिटीज हैं उनको ऑडिट करती है एंड then रिपोर्ट करती है टू द कंसर्न बॉडी, जैसे पब्लिक अकाउंट कमेटी के पास चली गई, उनको अपना रिपोर्ट प्रेजेंट किया, ठीक है। तो यही कंडक्ट करवा रही है आईकैल, जिसमें क्या होगा, हुआ क्या है बेसिकली स्टैंडर्ड्स जो है लोकल गवर्नेंस ऑडिट के उनको इंक्रीज किया गया है, जो ऑडिटर्स हैं जो ऑडिट वगैरह करते हैं उनको एम्पावर किया गया है, ठीक है। कैसे एम्पावर किया गया ऑडिटर्स को, उनके लिए एक कंप्रहेंसिव टेलर मेड जो है ट्रेनिंग प्रोग्राम्स वो लॉन्च किए गए हैं। तो ये सारे जो काम है वो कौन देखता है, आईकैल, ठीक है। अब हम ऑप्शंस की तरफ आते हैं। It is the first centre of its kind in India to set global standards for auditing local governance bodies. तो लोकल गवर्नेंस बॉडीज कौन सी हैं आपकी, फॉर एग्जांपल पंचायत, या अर्बन लोकल बॉडीज। तो बेसिकली इनको कैसे ऑडिट किया जाए उसके लिए कुछ ग्लोबल स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं through this initiative called as iCAL. तो one first one is correct. Second one is iCAL aims to serve as a centre of excellence for capacity building of policy makers and auditors. This is also correct. The main objective of iCAL is to enhance the financial autonomy of the national level governance bodies. This is wrong. National level नहीं, लोकल लेवल। ठीक है, तो इसका आंसर होगा वन एंड टू। तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी दी हुई है ताकि जब आप रिवाइज करो ये सारे CURRENT AFFAIRS तो आपके लिए वो ईजी हो जाए। तो यहाँ पे लोकल को हाईलाइट भी किया हुआ है, वही एक स्टेटमेंट जो थी उसमें रॉन्ग थी। Consider the following uh, statements regarding Shri K.P. Sharma Oli, which was uh, recently sworn in, who was recently sworn in as the Nepal's Prime Minister for the fourth time. तो फोर्थ टाइम के लिए इनको नेपाल का प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है। तो इनके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं। Was he the leader of National Communist Party? ठीक है, या this is the fourth time KP Sharma Oli has been sworn in as the Nepal's Prime Minister. ये तो आपके क्वेश्चन में ही है, तो this is correct. KP Sharma Oli has led multiple coalition government during his political career. तो इसमें सेकंड एंड थर्ड जो है वो करेक्ट है, सी आंसर है इसका। एंड ये जो लीडर है ये नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी के नहीं है, he is the leader of Communist Party of Nepal. Communist Party of Nepal नाम है, ठीक है। तो नाम पार्टी का जो है आपको एग्जैक्टली ही लिखना होगा ना, हम नेशनल कॉन्फ्रेंस को कॉन्फ्रेंस ऑफ नेशनलाइट्स तो नहीं बोल सकते ना, तो नाम आपको एग्जैक्टली ही लिखना होगा। तो ये इसकी एक्सप्लेनेशन है, यहाँ पे चीजें लिखी हुई हैं एंड यहाँ से आप ये रिवाइज कर सकते हो। Which of the following statements are correct regarding the recent Supreme Court ruling on mineral taxation rights? ठीक है, मिनरल टैक्सेशन राइट्स क्या होते हैं हमें पता है, अर्थ सरफेस के नीचे जो भी मिनरल्स प्रेजेंट है उनको एक्सट्रैक्ट करना, तो उसका कुछ राइट देगी गवर्नमेंट कि वो कौन कर सकता है कौन नहीं कर सकता है, उस पर क्या टैक्सेस लगेंगे। तो उसी के अकॉर्डिंग सुप्रीम कोर्ट की एक रूलिंग आई है। तो उस रूलिंग के according the Supreme Court ruled that state legislatures have the power to levy taxes on mineral rights. क्या स्टेट लेजिस्लेचर उन पर टैक्सेस लेवाई कर सकता है? ठीक। The court ruled unanimously that the Parliament's Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957 limits state taxation powers. क्या स्टेट किया गया है कोर्ट के थ्रू ऐसा कुछ? One dissenting judgment warned of potential negative consequences if mineral taxation rights are given to states. तो हमें बोलना है इसमें से करेक्ट क्या है, तो करेक्ट है इसमें वन एंड थ्री। ठीक है, यहाँ पे हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Statement one is correct because Supreme Court ruled that the state legislatures have the power to rely, levy taxes on mineral right. ठीक है, सेकंड इनकरेक्ट है क्योंकि court ruled that Mines and Minerals Development and Regulation Act 1957 does not limit the state taxation powers, not the other way round, जैसा कि आपके क्वेश्चन में मेंशन था। And statement third is also correct.
The Supreme Court of India has recently addressed a crucial issue regarding the taxation of mineral rights, overturning its 1989 verdict and reaffirm किया है power of states in this context. ठीक है, तो ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है जो आपके काम आ सकती है एग्जाम में। Which of the following statements are correct regarding NITI Aayog Sampoornata Abhiyan? तो संपूर्णता अभियान जो है किसका अभियान है? नीति आयोग का स्टार्ट किया हुआ। तो हमें बोलना है कौन सी चीज इसमें करेक्ट है, किसके बारे में है ये अभियान। पहला है, क्या ये एक थ्री मंथ कैंपेन है to achieve saturation of key indicators in the aspirational districts and aspirational blocks? ठीक है, तो कुछ एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स जो है वो बनाई गई थी गवर्नमेंट के through under development, under developed basically जो socially and economically backward districts हैं उनको अपलिफ्ट करने के लिए। ठीक है, तो ये जो ये संपूर्ण अभियान है, क्या ये कोई थ्री मंथ का कैंपेन है कि हम जो की इंडिकेटर्स हैं जैसे आपका हेल्थ था, न्यूट्रिशन, एजुकेशन वगैरह, उस पर काम करने के लिए, ठीक है, ताकि उन पे हम की इंडिकेटर्स पे अचीव कर सकें जो हमने टारगेट एम किया है, क्या इसके लिए लाया गया था? Second is key indicators in the aspirational districts include distribution of soil health card and the full immunization of children. क्या इसमें ऐसा कोई पॉइंट मेंशन्ड है? ठीक। Key indicators in aspirational blocks include the percentage of persons screened for diabetes and hypertension and percentage of uh, self-help group, self-help groups that have received a revolving fund, uh, revolving fund. ठीक है, तो क्या इसमें ऐसी कोई स्क्रीनिंग लिखी हुई है? क्या इसमें soil health card and immunization की बात भी की गई है, या ये कोई थ्री मंथ कैंपेन है अचीव करने के लिए जो भी की इंडिकेटर्स आए थे इसमें, जैसे हेल्थ है, न्यूट्रिशन है, उनको फुलफिल करने के लिए? तो आंसर चेक करते हैं, answer is one two three, that is all of the above. ठीक है, तो जो संपूर्ण अभियान है ये बेसिकली थ्री मंथ कैंपेन है एम करने के लिए, ये जिसने एम किया था अचीव करने के लिए सैचुरेशन ऑफ जो भी की इंडिकेटर्स हैं उनको पूरा करना एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स एंड ब्लॉक्स में। स्टेटमेंट टू भी करेक्ट है, इसमें soil health card and immunization वाला पॉइंट भी आता है। स्टेटमेंट थर्ड भी करेक्ट है, इसमें इन लोगों की स्क्रीनिंग भी की जाएगी। यहाँ पे मैंने आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी हुई है, ये आपके जम्मू एंड कश्मीर का क्या है, एक जो भी आपके एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो मेंशन किए गए हैं, एस्पिरेशनल ब्लॉक्स जो हैं वो मेंशन किए गए हैं। तो आप क्या करोगे, एक बार ये पढ़ के जाओगे, दो चार बार एग्जाम से पहले अगर आप ये PDF, you will go through this PDF, नज़र से गुजरे गए काफ़ी बारी, आप इसको रीड करोगे तो जो चीज़ें हैं आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली रजिस्टर हो जाएंगी। You will pause the video, make your own notes if you are not going to download the app and this PDF. Otherwise आप पीडीएफ डाउनलोड, ये मेरी जब ऐप इंस्टॉल करोगे तो you will get the PDF there. ठीक है, वो डाउनलोड आप कर सकते हो, चाहे फिर उसका प्रिंट आउट भी आप ले सकते हो। Which of the following statements are correct regarding the Sehar program launched by the Women Entrepreneurship Platform and the TransUnion CIBIL? ठीक है, तो हमें बोला है सहर प्रोग्राम जो लॉन्च किया गया है इनके through W E P and CIBIL के थ्रू, उसमें से कौन सी चीज़ें करेक्ट हैं। ठीक है, सहर। तो इस सिबिल प्रोग्राम बेसिकली क्या है, ये सिबिल, ट्रांस यूनियन सिबिल, ये क्या करता है, it keeps track of people's credit information कि अगर आपने लोन लिया है या आपका क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हो तो आपका जो रीपेमेंट है, जो आप टाइमली पे कर रहे हो तो वो कैसा है, कि आप टाइमली पे कर रहे हो, जो भी आपका इंटरेस्ट बनता है कि आप वो पे नहीं कर रहे हो, उस अकॉर्डिंग आपको एक सिबिल स्कोर दिया जाता है। ये किस काम आता है, अगर आपको फ्यूचर में क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना है या आपको फ्यूचर में यू वांट अ लोन, तो गव-, ये जो बैंक से चेक करते हैं कि आपका सिबिल स्कोर कैसा है, आपका पुराना जो, अ, जो भी है बैंक के साथ, अ, आपका लेंडिंग एंड बाइंग का जो भी सिलसिला रहा है उसका आपने, अ, जो है इंटरेस्ट टाइमली पे किया है या नहीं। ठीक है, तो ये हेल्प करता है गव-, बैंक को ये देखने में कि आपको फ्यूचर में लोन देने हैं कि नहीं। तो सहर प्रोग्राम क्या है जो इन्होंने इनिशिएट किया है, aims to increase the financial awareness among the, uh, women and entrepreneurs in India. और one of the key goals of Sahar program is to educate women on financial topics including their CIBIL rank and commercial credit reports. Third one is क्या सहर प्रोग्राम फोकस करता है exclusively on providing business skills training and does not include financial literacy content. तो इसका आंसर 1 एंड 2 है। अब मैंने डज नॉट को यहाँ पे क्यों हाईलाइट किया है, देखो एग्जाम में क्या होता है, if you know nothing about the question that is being asked, आपके सामने 3-4 स्टेटमेंट्स हैं एंड आपको नहीं पता, लेकिन आपको पता है कि आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है, तो लुक फॉर दीज कीवर्ड्स। ठीक है, ये हम इनको एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स बोलते हैं and majority of the cases में, हर बार नहीं, लेकिन अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई तो ये जो एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स है ना, ये यूजुअली गलत होते हैं, जैसे ऑल ऑफ दिस, ठीक है, या जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कोई एक चीज़ कि ये नहीं करती है, डज नॉट। अगर कोई एक्सट्रीम स्टेटमेंट होगी ना कि जैसे आपको ऑप्शंस दिए होंगे और बोला होगा इसमें से कोई भी ये काम नहीं करता है, तो that is classified as an extreme statement. And अगर आपकी किस्मत अच्छी होगी, मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में जो एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स हैं गलत होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे डज नॉट लिखा हुआ है, ये तो वैसे गलत भी है, पर मैंने हाईलाइट आपको पॉइंट समझाने के लिए किया था। ये आपकी क्वेश्चन सॉल्विंग में टैक्टिक्स जो है काम आती हैं। तो answer would be 1 and 2। यहाँ पे इसकी एक्सप्लेनेशन भी दी हुई है। Which of the following statements are correct regarding the women entrepreneurs in India? तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? अराउंड 20% ऑफ इंडिया के जो एमएसएमईज हैं, that is micro small and medium enterprises, ये आपके स्मॉल बिजनेसेस होते हैं, जैसे इनमें जो भी इक्विपमेंट्स यूज होते हैं, जो कि जो भी इन्वेस्टमेंट्स होती हैं वो काफ़ी कम होती हैं बड़े बिजनेस के कंपैरिजन में, एंड इनका जो टर्नओवर होता है ईयरली वो भी कम होता है। तो अराउंड 20% ऑफ जो भी इंडिया के एमएसएमईज हैं, they are owned by women. Women owned business जो है वो एम्प्लॉय करते हैं अप्रॉक्सीमेटली 27 million people in India, and March 2024 में 38% ऑफ 1.5 करोड़ बिजनेस लोन्स जो है बोरोवर्स वर वुमेन।
तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। ये पॉइंट्स जो हैं जो मैं यहाँ पे आपको बोल रही हूँ एज CURRENT AFFAIRS, तो ये आप अपने, अगर आपका इंशाल्लाह प्रीलिम्स क्वालिफाई होता है तो आप मेंस में भी ये पॉइंट्स जो हैं यूटिलाइज कर सकते हो। एंड ये जो पीडीएफ है संभाल के रखना, एंड जब आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाएगा तो मेन से पहले जैसे जो डेटा मैंने आपको दिया हुआ है ना इन क्वेश्चंस में जो आता है, जैसे ये वाला डेटा है, तो ये डेटा कहीं ना कहीं आप अपने आंसर्स में ज़रूर यूज़ कर सकते हो। तो इसका answer is D, all of the above. Which of the following statements are correct regarding the women entrepreneurship platform? तो कौन सी चीज़ें करेक्ट है? The women entrepreneurship platform was established by NITI Aayog in 2018. हाँ, नीति आयोग ने किया था। It transitioned into a public private partnership model in 2022. Yes, क्योंकि नीति आयोग ने किया था तो इतना तो क्लियर है ना कि ये पब्लिक है, लेकिन private partner, public private partnership हुई थी, उसको शॉर्ट में पीपीपी भी बोलते हैं। ये यूजुअली क्यों होती है? अगर आपको फंडिंग वगैरह इंक्रीज करनी होगी किसी एक स्कीम की, किसी एक बॉडी की, तो आप क्या करते हो, गवर्नमेंट क्या करती है, प्राइवेट के साथ हाथ मिलाती है ताकि वहाँ से फंडिंग जो है वो आती रहे। WEP focuses solely on providing access to the finance for women entrepreneurs. अब देखो अगेन यहाँ पे एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट मैंने यूज की है। क्या ये फोकस करता है solely on providing access to the finance, access to finance for women entrepreneurs? तो इसका आंसर होगा रॉन्ग। तो इसका आंसर वन टू टू है, वन एंड टू ओनली। ठीक है, जैसे मैंने कहा था look for the extreme statements in the question. तो क्या ये सिर्फ फाइनेंस वाले एस्पेक्ट पे फोकस करता है? तो ये स्टेटमेंट गलत होगी। ठीक है, Statement 3 is incorrect because it provides a range of support services to women entrepreneurs, including access to finance, market linkages, training, mentoring, business development services. तो फाइनेंस के अलावा भी ये काफी कुछ करता है। Which of the following is a key objective of the Drone Didi initiative? Drone Didi initiative, ठीक है, क्या ये एम्पावर करेगा वुमेन को by training them to operate drones for agricultural task, to provide drone to fifty, 50,000 women self-help groups for rental services to local farmers, to reduce dependence on imported fertilizers and support Atmanirbhar Bharat initiative. तो इसका आंसर 1 एंड 3 होगा। ठीक है, तो 15,000 ड्रोन्स नहीं प्रोवाइड होंगे, उनको प्रोवाइड होंगे 15,000। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है statement 2 is incorrect because initiative provides drones to 15,000 SHGs and not 50,000। ठीक है, तो जैसे मैं आपको पीडीएफ भी दे दूँगी, तो आप क्या करोगे, अभी से इस आपने वीडियो देख लिया, उसके बाद शाम को आप एक आधा घंटा, 10 मिनट, 15 मिनट देखिए, सारा पीडीएफ एक बार रिवाइज करोगे, you will go through it. Trust me, ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, काफ़ी स्कोरिंग रहेगी ये चीज़, क्योंकि आपको मगअप नहीं करना होगा लास्ट में सारा CURRENT AFFAIRS एक साथ। मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स ये गलती करते हैं, CURRENT AFFAIRS हमेशा लास्ट के लिए रखते हैं एंड दे थिंक कि एक दिन में वो फिर पिछले पूरे साल का CURRENT AFFAIRS पढ़ लें, तो ये पॉसिबल नहीं है ना। किसी स्टूडेंट ने अगर रोज़ CURRENT AFFAIRS पढ़ा है, आप उसको बीट नहीं कर पाओगे एक घंटे या एक दिन देके सिर्फ पूरे CURRENT AFFAIRS के लिए।
Nine, which of the following is true regarding the Telecommunications Act 2023? तो टेलीकम्युनिकेशंस एक्ट अभी गवर्नमेंट ने है तो 2023 का, लेकिन गवर्नमेंट ने नोटिफाई किए थे कुछ सेक्शंस ऑफ, uh, टेलीकम्युनिकेशन एक्ट, तो इस वजह से न्यूज़ में था। क्या ये यूनिफाइन अपडेट करेगा लॉज को related to the telecommunication services and assignments of spectrum? ये रिप्लेस करेगा इंडियन टेलीग्राफ एक्ट को, इंडियन वायरलेस टेलीग्राफ एक्ट को and telegraph wires unlawful possession act, ठीक है। एंड ये जो प्रिंसिपल है, ये जो एक्ट है, it is guided by principles of inclusion, security, growth but not responsiveness. तो ये, आ, जो है इसमें थ्री गलत होगा क्योंकि ये जो एक्ट है, इस एक्ट को गाइड किया है सारे प्रिंसिपल्स ने, दैट इज प्रिंसिपल्स ऑफ समावेश, सुरक्षा, वृद्धि एंड त्वरित, ठीक है। तो इसमें inclusion, security, growth and responsiveness चारों होंगे। एंड अगेन मैंने यहाँ पे ये वाला स्टेटमेंट क्यों ऐसे बनाई है, क्योंकि कभी क्या होता है हमें क्वेश्चन पता होता है, ठीक है, तो हमें एकदम से हम क्या करेंगे, जिसको एक क्वेश्चन पता होगा वो जल्दी जल्दी से चारों प्रिंसिपल्स देखेगा एंड ही थिंक कि आंसर वन, टू एंड थ्री है। यूजुअली जो नॉट लिखा होता है बीच में या कहीं पे इनकरेक्ट लिखा होता है, we tend to overlook these things. या आप क्वेश्चन में भी देखोगे which of the following is not correct, ठीक है, which of the following is incorrect, which of the following is not an option. तो ये सारी चीजें जो हैं ये आपके अंदर डेवलप होंगी विद प्रैक्टिस। ये भी एक रीजन था कि मैंने ये सीरीज को आपको डायरेक्टली कंटेंट फॉर्म में नहीं लाया बल्कि एमसीक्यू फॉर्म में लाया। हालाँकि इट्स वेरी टाइम कंज्यूमिंग ऐसी पीपीटीज बनाना, लेकिन ये इस वजह से लाया ताकि आपको साथ-साथ ये भी पता रहे कि आपको एमसीक्यूज कैसे सॉल्व करने हैं। Which of the following statements is and are correct regarding the Krishi Sakhi Convergence Program? तो कृषि सखी, अ, कन्वर्जेंस जो है बेसिकली ये आया था अंडर, अ, लखपति दीदी स्कीम, लखपति दीदी स्कीम, जिसके अंडर आपको एम्पावर करना था certain I guess three lakh women को, और उसी का एक पार्ट था कृषि सखी कन्वर्जेंस प्रोग्राम। तो एम्पावर करेगा रूरल वुमेन को by training them as para extension workers called Krishi Sakhis की तरह उनको ट्रेन करेगा। The program is an initiative of the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare and Ministry of the Rural, Rural Development. In its first phase, the program has been rolled out in all Indian states. ठीक है, तो हमें बोलना है करेक्ट क्या है, करेक्ट है आपका वन एंड टू। स्टेटमेंट इज करेक्ट, ठीक है, ये भी करेक्ट है। तो इनकरेक्ट है as a program its first phase जो है has been rolled out in only twelve states and not the all Indian states. ठीक है, तो ये आप यहाँ पे याद रखोगे। तो ये बेसिकली इनको ट्रेन करेगा यहाँ पे जो आपकी, अ, सखीज हैं, इनको क्या बोला है, कृषि सखीज, उनको ट्रेनिंग देगा फार्मिंग सिस्टम के बारे में, इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम के बारे में, ठीक है, एंड लाइव स्टॉक मैनेजमेंट के बारे में।
फाइन, अब आगे देखते हैं। यहाँ पे दो बारी टेन हो गया, ये इलेवन क्वेश्चन था। Which of the following activities are were undertaken by the Krishi Sakhis under the Mission Organic Value Chain Development for North Eastern Region Scheme? ठीक है, तो कौन सी जो एक्टिविटीज हैं कृषि सखीज ने की है under the Mission Organic Value Chain Development for North Eastern Region Scheme? तो that is your one and two, that they will visit farm once a month to monitor the activities and address challenges, and they conduct weekly meetings with the farmer interest groups to provide training and discuss issues. ठीक है, और Krishi Sakhis receive a monthly resource fee of 6,000 for their services, 6,000 नहीं 4,500। तो यहाँ पे मेंशन भी है, तो थर्ड ऑप्शन गलत होगा, answer would be 1 and 2। Which the following statements are correct regarding the e Sakshya app? तो ये जो ई साक्ष्य ऐप है ये किसके लिए बनाई गई है? It helps police record crimes, conduct search and, uh, manage seizures in criminal cases. The app allows for evidence to be uploaded to a cloud-based platform. Each recording in a Sakshya app can be a maximum of 10 minutes long की जो, uh, recording है वो होनी चाहिए, with only one file uploaded per F I R, FIR. तो थर्ड इसमें गलत होगा, 1 and 2 is the answer. I guess यहाँ पे 4 मिनट्स लॉन्ग है एंड यहाँ पे 1 फाइल नहीं है, मल्टीपल फाइल्स हैं। तो हाँ, it is 4 minutes long and not 10, and multiple files can be uploaded per FIR. Which of the following, uh, changes were introduced in the administrative powers of the LG of Jammu and Kashmir as per the recent amendments? ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे Jammu and Kashmir union territory का है, which forms this as an important content जो आपके एग्जाम में आ सकता है। तो कुछ अमेंडमेंट्स हुई है, वो अमेंडमेंट्स कहाँ पे हुई है? वो हुई है ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स में, transaction of business rules. And वो क्या अमेंडमेंट्स हैं? The LG has now has, uh, now the enhanced authority in matters related to police, public order and आपका ऑल इंडिया सर्विसेज भी इसमें आएगा। ठीक है, तो दिस इज करेक्ट। प्रपोजल जो है requiring, uh, prior concurrence of the finance department must be placed before the chief secretary before approval of the LG. This is also correct. LG has no longer any role in the appointments of Advocate General, Law Officer and prosecution sanctions. This one is wrong. <clears throat> तो जो LG है, he is completely involved in the appointments of Advocate General, Law Officers and prosecution sections are not included, excluded. ठीक है, तो ये सारे जो चीज़ें हैं ये इसमें ऐड की गई हैं, जैसे ऑल इंडिया सर्विसेज लाया गया है, इनकी अपॉइंटमेंट्स में इनका रोल। ठीक है, ये सारा किससे आया है, जो हमने अभी रिसेंटली चेंजेस किया है in the transaction of business rule.
तो और एक क्वेश्चन इसी से related, which of the following areas are now within the purview of the LG's decision making process. तो जो एलजी अपना डिसीजन मेकिंग प्रोसेस करता है उसमें कौन कौन सी जो एस्टेब्लिशमेंट है उसको ऐड किया गया है? Prisons, directorate of prosecution, forensic science laboratory and finance department matters. ठीक है, तो ये सारी जो चीज़ें लाई गई हैं एंड जो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर है उनका नाम क्या है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ, वो तो काफ़ी ईजी है, आई गेस आप मेजोरिटी को पता होना चाहिए। ठीक है, तो आ, उनकी पावर में कुछ चेंजेस लाई है by amending the transaction of business rule and वो क्या चेंजेस है वो हमने यहाँ पे डिस्कस करी है। तो आप पीडीएफ डाउनलोड करके एक बार रिवाइज कर सकते हो या वीडियो स्टॉप करके you can make your own notes also. Which of the following statement regarding the Andhra Pradesh Reorganization Act 2014 and the Bhil Tribes demand for an independent state act is correct? अब आपको इन दो के बारे में बताना है करेक्ट कौन सी है, लेकिन उससे पहले आपके लिए दूसरा क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट्स में बताओगे जो भिल ट्राइब है ये किस स्टेट में पाई जाती है। ठीक है, तो जो आंध्र प्रदेश रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट है 2014 क्रिएटेड अ सेपरेट तेलंगाना, ठीक है, वो हमें पता है, with Visakhapatnam as its capital. No, capital क्या है? Hyderabad. The demand for a separate Telangana state was due to concerns over the cultural difference with the Andhra Pradesh. तो क्या ये सही है? No, this is not correct. It was primarily due to the regional inequality in development, not the cultural differences. ठीक है, अब अंदर अंदर से बिहाइंड द कर्टन्स हो सकता है कल्चरल डिफरेंसेस हो, लेकिन ऐसा नहीं है। रीजनल इनइक्वालिटी जो है वो बोला गया था, इस वजह से ही जो है एक सेपरेट स्टेट जो है वो डिमांड की गई थी। जो भिल ट्राइब है has demanded the creation of a tribal state called Bhil Pradesh, जिसमें आपके राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात एंड महाराष्ट्र आएँगे। This this one is correct. तो आंसर क्या होगा? C. Which of the following statement is correct regarding the National Program for Civil Services Capacity Building Mission Karmayogi? तो मिशन कर्मयोगी लाया गया था सिविल सर्वेंट्स के लिए, उनको ट्रेन करने के लिए ताकि थोड़ा उनमें प्रोफेशनलिज्म आ जाए, ठीक है, उनमें थोड़ी प्रोग्रेसिवनेस आ जाए और थोड़ी क्रिएटिव एस्पेक्ट उनमें भी आ जाए, इनोवेशन आ जाए उनमें। तो ये सारी चीज़ों पे वो काम करें, इस वजह से मिशन कर्मयोगी लाया गया था। It was recently again in news, इस वजह से ये मेंशन किया गया है यहाँ पे। Mission Karmayogi aims to provide training only to the senior civil servant at the union government level. तो अगेन एक्सट्रीम स्टेटमेंट की एग्जांपल यहाँ पे मैंने मेंशन की है आपको समझाने के लिए। तो this is not the answer, answer इसमें बी है, ठीक है, वो आप देख लेना। To create a future looking civil service with a shared understanding of India's developmental priorities, ठीक है, ये आपको इसका यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगी। Which of the following statement about the doctrine of merger is correct? Doctrine of merger के बारे में क्या सही है? तो डॉक्ट्रिन ऑफ मर्जर होता क्या है बेसिकली, अगर हायर कोर्ट ने कोई पास की है रूलिंग, तो अगर उससे लोअर कोर्ट ने उस बारे में पहले ही कोई डिसीजन पास किया है, दैट बिकम्स इनवैलिड, ठीक है, ये होता है आपका डॉक्ट्रिन ऑफ मर्जर। तो आंसर है B. According to the doctrine of merger, once a higher court passes its ruling, the original decision of the lower court जो है इट बिकम्स इनवैलिड। सिंपल है।
Which of the following best describes the doctrine of stare decisis? अब इसको डेसिसिस प्रोनाउंस करते हैं, डेसिसाई करते हैं, I am not completely sure, ये आप खुद से देख लो। तो बेसिकली एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब है to stand by the things decided, to stand by things decided, ठीक है। ये बेसिकली होता क्या है, एक लीगल प्रिंसिपल है जो कहता है कोर्ट को कि जो प्रीवियस जजमेंट्स आए हैं किसी केस के बारे में, अडहेयर टू दैट, ठीक है, stick to that judgment, stick to the judgment of the higher tribunals while resolving of while resolving a case with जिसके कंपेरेबल फैक्ट्स हो। फॉर एग्जांपल टू केसेस हैं, दोनों के जो फैक्ट्स हैं, जो केस में चीज़ें हुई हैं वो सिमिलर हैं काइंड ऑफ, तो बोला जाएगा जो एक केस में जजमेंट पास हो, हो गई है इन फैक्ट्स के रिगार्डिंग, तो आप क्या करो, adhere to that principle, adhere to those judgments, ठीक है। अब ऐसा नहीं है फैक्ट्स बिल्कुल अलग है, यहाँ पे एक, अ, थेफ्ट का केस है और एक मर्डर का केस है और आप बोल रहे हो कि जो जजमेंट्स है वो स्टिक टू दोज, नहीं, अगर जो फैक्ट्स है वो कंपेरेबल हैं तो आप क्या कर सकते हो, अगर ऑलरेडी कोई जजमेंट पास की गई है किसी एक हायर ट्रिब्यूनल ने या कहीं पे किसी कोर्ट ने उस बारे में ऑलरेडी कोई जजमेंट पास की गई है, तो आप स्टिक कर सकते हो, आप यूज कर सकते हो सेम जजमेंट को, ठीक है, which makes the answer option B. Which of the following statement is correct regarding the section 436A of the Code of, uh, Criminal Procedure CRPC 1973? तो इसमें कौन सी चीज सही है? Section, uh, 436A of the CRPC. Under section 436, an under trial who has been in detention for half the maximum sentence of the alleged crime except those punishable by death is eligible for bail. ठीक है, अब अगर किसी ने कोई क्राइम किया है and the person is under trial, means अभी उसका प्रोसेस जो है कोर्ट में प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, अभी वो ट्रायल फेस कर रहा है, एंड, uh, जो भी क्राइम एलिज्ड, अभी दैट मीन्स प्रूफ नहीं हुआ है अभी उसका क्राइम, जो भी उस पर इल्जाम लगाया कि फलानी बंदे ने क्राइम किया है, उसकी क्राइम की सजा अगर छह साल है, ठीक है, एंड तीन साल तक उसका जो ट्रायल प्रोसेस है वो चल रहा है, तो उसको बेल जो है वो मिल सकती है। हमारे पास यहाँ पे दो टर्म्स आती हैं, एक आपका होता है डिटेंशन एंड एक है आपका अरेस्ट, ठीक है। अरेस्ट होता है जब कोई person finally charge with crime, prove हो गया कि हाँ इसने क्राइम किया है, एंड डिटेंशन होता है वो अंडर टेम्पररी पुलिस कस्टडी, ठीक है, विदाउट फॉर्मली कि उसने accepting, without formally arresting them, कि अभी वो ट्रायल प्रोसेस में है, अभी उस पे जो, अ, क्राइम्स, अ, जो उस पे जो इल्जाम लगे थे वो भी प्रूव नहीं हुए हैं, ठीक है, तो वो उसको हम डिटेंशन बोलते हैं। अरेस्ट होता है जो चार्ज है वो प्रूफ हो गए हैं, डिटेंशन में चार्ज जो है वो भी प्रूव नहीं हुए होते हैं। तो यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन देख सकते हो।
Which of the following statement regarding the recent Supreme Court judgment on the right of person accused of crimes is correct? तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? The Supreme Court in Siddharth versus uh, State of UP clarified that custody is not required for filing a charge sheet if the accused cooperates with the investigation. ठीक है, तो उसको कस्टडी में लेने की जरूरत नहीं है अगर क्या है जो अक्यूज्ड है अगर वो कॉपरेट करेगा विद द इन्वेस्टिगेशन तो उसको अरेस्ट करने की जरूरत नहीं है। फाइन, तो यहाँ पे आ जाता है ऑप्शन डी। हाँ, is incorrect because Article 22 does not mandate informing the accused of the grounds of the arrest in writing as emphasized by the Supreme Court. तो यहाँ पे आर्टिकल 22 मेंशन हो गया है, मैं आपको आर्टिकल 22 बता देती हूँ वो होता क्या है। That is a fundamental right जो होता है protection against arrest and detention, ठीक है, इन सर्टन केसेस। तो आपका आंसर इसमें क्या होगा? Option C. Which of the following is not a primary uh, goal of the Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transfer, uh, Transformation, that is the Amrut? तो क्या इसका गोल नहीं है? Supporting the construction of large scale infrastructure projects for commercial purposes. तो मतलब ये लॉजिक से भी आप सॉल्व कर सकते हो। अगर गवर्नमेंट की स्कीम है तो गवर्नमेंट की स्कीम में ऐसा कोई पॉइंट नहीं होगा ना जो लार्ज स्केल इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको सपोर्ट करो। Schemes schemes usually downtrodden section जो होती है उन्हीं के लिए लाई जाती है, तो इसको आप थोड़ा बहुत लॉजिक लगा के भी सॉल्व स्कीम्स को कर सकते हो। Which of the following statement about the AMRUT 2.0 is correct? तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? तो यहाँ पे चार स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, उसमें बी वाली करेक्ट है। पेयजल सुरक्षण सर्वेक्षण under AMRUT 2.0, AMRUT 2.0 assesses equitable water distribution and waste water reuse, कि मतलब वाटर डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल हो एंड जो वेस्ट वाटर है, जो भी वाटर वेस्ट हो जाता है उसको बाद में रीयूज करना एनकरेज करने के लिए कंपटीशन अमंग द सिटीज। ठीक है, तो आंसर इज बी। तो यहाँ पे सारे जो ऑप्शंस हैं उनके बारे में थोड़ी थोड़ी डिटेल लिखी हुई है जो आप पीडीएफ डाउनलोड करके अपना वहाँ से याद कर सकते हैं, बाद में टाइमली इसको रिवाइज कर सकते हैं। तो ये आपका CURRENT AFFAIRS का पॉलिटी का वन सेक्शन कंप्लीट हुआ। अभी आई गेस दो तीन पार्ट्स में और आपका पॉलिटी जो है कंप्लीट हो जाएगा। इसीलिए आई सजेस्ट यू गाइज अभी से CURRENT AFFAIRS स्टार्ट करो, खासकर जिनका प्रीलिम्स आने वाला है। वीक में दो तीन क्लासेस ज़्यादा नहीं है, एक डेढ़ महीने में आपका सारा CURRENT AFFAIRS कंप्लीट हो जाएगा। जब लास्ट वेट करो एंड एंड में सात महीने आठ महीने एक साथ पढ़ो, उससे बेटर है कि वीडियोस देखो एंड ये पीडीएफ जो है डाउनलोड कर लो एंड इसके बाद आपको CURRENT AFFAIRS के लिए और कहीं जाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो till the time you get a new video, bye, take care, have a great day.